नमस्कार दोस्तों, आज का डिक्टेशन अस्सिसब प्रते मिनिट स्टार्ट होगा पांच सेकेंड बाद स्टार्ट उपाध्यक्स महोदय मैं इस बिल का समर्थन करता हूँ मुझे खुसी है कि क्रिशी मंत्री एक क्रांती कारी बिल लाए हैं लेकिन दुख है कि जैसा बिल लाया जाना चाहिये था वह अभी तक नहीं आया है मुझे खुसी है कि मंत्री महोदय ने बड़ी हिम्मत से यह बिल पेश किया है परन्तु कुछ सदस्यों ने इसका विरोध किया है उन्होंने इस बात की और ध्यान नहीं दिया कि जब तक वनों को हम बचा कर नहीं रखेंगे और जमीन पर कबजा करने की लोगों की जो भूक है उसको नहीं रोकेंगे तब तक हम वनों को नहीं बढ़ा सकेंगे देश की जो दूसरी सबसे बड़ी समस्या है वह है बेरोजगारी उसे यही एक विभाग है जो सबसे जादा दूर करता है आदिवासी लोगों को गरीब और पिछडे लोगों को वनों से ही रोजगार मिलता है काफी एसे लोग हैं जो छै महीनों वनों से ही फलफूल द्वारा भोजन करते हैं मैं इस विशय में मंत्री महोदय का ध्यान आकरशित करना चाहूंगा मेरा ख्यत्र अंडमान निकोबार है जो बहुत हरा भरा है वहां काफी जंगल है लेकिन उनको काटा जा रहा है अगर इसको सही डंग से रोकेंगे नहीं तो एक दिन एसा आएगा जब वर्षा भी वहां नहीं होगी मैंने प्रधान मंत्री जी को इस विशय में जुलाई मास में एक पत्र लिखा था उसमें मैंने कहा था कि हमारे यहां जंगलों की कुछ व्यवस्था की जाए इसके बाद एक समीती बने जिसको वहां जाकर सारी चीजों को देखना था उसकी सिफारिस के अनुसार वहां काम होना था इस समीती को बने हुए छै साथ महीने हो गए हैं लेकिन यह समीती आज तक वहां नहीं जा सकी है जगडा क्या है जगडा यह है कि कनिष्ट अधिकारी जो इस समीती का अध्यक्स बना दिया गया है जो वरिष्ट अधिकारी हैं वे कहते हैं कि हम इसके नीचे कैसे काम करेंगे उनके साथ कैसे जाएंगे इस वास्ते यह जो चीज है इसकी तरफ आपका ध्यान जल्दी से जल्दी जाना चाहिए और आपको इसको देखना चाहिए हमारी जो अर्थ नीती है वह वनों पर आधारित है जो गरीब लोग है उनका गुजारा इन वनों से ही चलता है जो इमारते हैं वे लकडी की ही बनती है इंटें वहां नहीं बनती है सीमेंट का वहां कोई कारखाना नहीं है इधर से ही वहां सीमेंट जाता है उससे सरकारी काम भी पूरा नहीं हो पाता है तो वह लोगों को कैसे मिल सकता है आज सारे देश में एक चर्चा चल रही है कि अंडमान में बहुत टिम्बर है असम से टिम्बर नहीं आता है चूंकि वहां से आ सकता है इस वास्ते वहां पर भी इसका भाव बहुत उंचा हो गया है और वह असम से टिम्बर ने आने की वजह से हुआ है लकडी के दाम आज इतने अधिक बढ़ चुके हैं कि बेचारे गरीब लोगों को तो अपने घर बनाने में भी बहुत बड़ी कठिनाई का सामना करना पढ़ रहा है समप